तिलंगाना केस सांगा रेड़ी में पियम मोधी ने जनसवा को संबोधित करते हुए परिवारवाद पर बड़ा हमला बोला पियम मोधी ने कहा कि मेरे लिए देश का हर परिवार सब कुछ है मैंने देश के लिए खुद को खपा दिया है कॉंगरस का नाम लिये बगएर पियम मोधी ने कहा परिवारवादियों ने अपनी चजोरियां भरी और काले धन को सफेद बनाया उन्होंने ये भी कहा कि परिवारवादियों ने विरेशी बैंको में खाते खोले पीम ने कहा 140 करोड देशवासी ही मेरे साथ है प्रदान मंत्री नारिंदर मोदी तिलंगाना में चुनावी रैली के दौरान परिवारवात के उपर हमला बोलते हुए मोदी ने अपने तोफों को तोशाखाना में जमा करवाया मैंने तोफे भी अपने पास नहीं रखे यानि जो पहार मुझे मिले वो भी मैंने अपने पास नहीं रखे सब कुछ देश के लिए नौचावर गिया क्या कुछ कहा प्रदान मंत्री ने वो सुनवा देते हैं आपको जहां जहां परिवारवादी पार्टियां राज करिया हैं वो परिवार तो मजबुत हुआ लेकिन वो राज्य बरबाद हुआ है क्या ये परिवारवादी राजनीती चलनी चाहिए ये परिवारवादी पार्टियां लोगतंत्र की विरोधी एक नहीं है ये परिवारवादी पार्टियां टैलेंट की विरोधी एक नहीं है ये परिवारवादी युवा की विरोधी एक नहीं है इन्हों ने अपने परिवार के हितों के लिए देश हित को बली चड़ा दिया मोदी ने देश हित के लिए खुद को खपा दिया है आजब मोदी आपसे और आपके परिवार को दी गई गारंटी को पूरा करने में लगा है तो कॉंग्रेस और उसके साथ ही मोदी को मोदी के परिवार को गाली देने पर उतर आए है प्रुदान नत्री मोदी ने आज परिवारवाद पर हमला बोलते हुए क्या कुछ कहा चलिया आपको जल्दी से पॉइंटर फॉर्म में बता देते हैं परिवारवादियों के लिए फैमिली फर्स्ट मेरे लिए देश फर्स्ट विपक्ष के लोग मुझे गाली देते हैं परिवारवादियों ने अपनी तिजोरियां भरी हैं परिवारवादियों ने काले धन को सफेद बनाया है परिवारवादी लोग युवाओं से जरते हैं, परिवारवादियों ने महंगे उपहार लिये हैं, परिवारवादियों ने विदेशी बैंकों में खाते खोले हैं और इन परिवारवादियों ने शीश महल बनवाए हैं, मैंने खुद को देशित के लिए खपाया है, 140 करोर देशवासी मेरे साथ है इन से कर रहे हैं यह मोदी क्या है मोदी को इन ने अधर मोदी आज कल परिवार बात पर हमला कर रहा है अर्वाई तुम बताओ ना कि तुम को क्यों परिवार में कोई संतान नहीं हो तुमको हुआ बता ज्यादा संतान होने वाले लोगो बोलता कि परिवार बात है परिवार के लिए लोग लग रहा है तुमारे पास परिवार नहीं है ZNews पास पास